आपकी शान, Farmtrack 60, Powermax अब प्रमानित 55HP में पर्फॉर्मेंस में जान बढ़ाये आपकी शान नमस्कार दोस्टों, आपका स्वागत है आज, Farmtrack का नया Farmtrack 60, Powermax जो प्रमानित 55HP में आता है, 10 कूबियों का दम तो ये दसो खूबियां क्या है उसकी बारी की सी जानकारी लेंगे पहला 3514 CC वाला बड़ा इंजिन जो पूरा का पूरा 55 HP प्रदान करता है बे मिसल ताकत जो चलाए बड़े से बड़े उपकरण बिना RPM ड्रॉप किये फेज योड पर्फॉर्मेंस के साथ दूसरा 240 Nm टॉर्क के साथ ज्यादा ताकत यानि अधिक लोड के काम को भी आसानी से करें EPI Reduction सबसे दमदार Reduction Technology अधिक लोड में भी जबरदस्त पर्फॉर्मेंस चाउता 49 HP PTO पावर बड़े बड़े उपकरण को चलाए बहुत आसानी से बहतरीन पर्फॉर्मेंस के साथ पांचवा 8 Plus 2 Constant Mesh Gear Box हर काम के लिए उप्युक्त स्पीड अराम दायक गेर शिफ्टिंग के साथ छटा Multispeed Reverse PTO PTO में मिले पीड के ज्यादा विकल साथ में उल्टी गूमने के भी स्पीड मतलब विबिन उपकरणों के साथ बहतरीन साजेदारी साथवा 1800 किलो Heavy Duty Hydraulic Lift चमता भारी से बारी कारियों में बहतरीन प्रदर्शन सर्वस्रेश्ट Sensing Technology के साथ ये दे एक समान जुताई व गहराई के साथ आटवा 14.928 के बड़े टायर विकल्प में 16.928 के और भी बड़े टायर उपलब्द हैं फाइदा मिट्टी से बनाए बेजोड पकड वील स्लिपेज जैसे समस्या से मुक्त नववा पॉइंट पूरा का पूरा 500 गंटे सर्विस अंत्राल वाला फिल्ट्रेशन सिस्टम बार-बार सर्विस के जंजट से चुटी समय वद्धन की बचत दसवा पॉइंट पूरा का पूरा सिंगल पीस बोनेट LED हेडलाम्प हेलोजन लेंस के साथ और हाँ कंपनी फिटेड हेवी ड्यूटी फ्रेंट बंपर और वो भी टोहुक के साथ आगे से अगर आप देखोगे तो फार्म ट्रेक का क्रोम वाला बैज दिया गया है सिल्वर लाइनिंग के साथ हेडलाइट ही नहीं पार्किंग हेजाड लाइट भी एलीडी है और बीचे ब्रेक लाइट भी एलीडी है सेफटी के पॉइंट को ध्यान में रखते हुए एक स्पेशल स्टाइलिश प्लेट दिया गया है और लिका भी है हॉट मतलब ये गरम है जैसे किसानों की ज़रूती इस ट्रेक्टर के अंदर टैंडम पंप की जगा हमने दो स्प्लिट पंप लगा है एक पावर स्टेरिंग के लिए एक हाइट्रोलिक पंप के लिए आगे से अगर आप देखोगे तो इसमें आपको मिलता है फ्लेक्सी फ्रंट एक्सल मतलब आगे का एक्सल ट्रैक्पिट आप एडजेस्ट कर सकते हो जरूत अनुसार जो फाइदेमन है रो क्रॉपिंग में इसमें आपको मिलता है स्प्लाइन टाइप स्पिंडल जो हेवी द्यूटी कामों के लिए सक्षम है इस ट्रैक्टर के अंदर बैलेंस टाइप पावर स्टेरिंग मतलब दोनों तरफ से एक्चिवेटिंग होता है स्टेरिंग वील आप आसानी से ओपरेट कर सकते हो इसमें आपको मिलता है डीलक्स ड्राइवर सीट operator की weight के हिसाब से आप आसानी से adjust कर सकते हो मतलब लंबे समय तक इस tractor पर operate करोगे बिना थके इस tractor में आप देख सकते हो sporty 3-spork वाला steering wheel दिया गया है जो बहुती आसानी से एक हाथ से पूरी tractor को आप काड़ सकते हो इस tractor में आपको प्राप्थ होता है अकर्शक digital instrument cluster क्योंकि इसमें आपको प्राप्थ होता है digital armiter साथी साथ दिन में अलग रात में अलग दिखने वाला instrument cluster है इसमें आपको मिलता है दो lever वाला hydraulics additionally auxiliary lever भी दिया गया है बात करते हैं fender की तरफ वाला काला lever इसको हम बोलते हैं position lever लिका भी है यहां पर position lever इस्तमाल आप कर सकते हो जहां पर कम गहराई में जो उपकरंट चलाना चाहोगे secondary उपकरंट रोटवेटर लेवलर या सीट ड्रिल उसके बगल वाला lever जो केसरी रंग का है इसको बोलते हैं draft lever जिसमें ADDC sensing उपलब्ध होता है गहराई में जाके काम करने वाले उपकरंट को चलाने के लिए कारगर होता है जैसे की primary उपकरंट, MB-plow, Subsoiler या Cultivator सबसे मुख्य बात ये दोनों lever को mix करके भी चला सकते हो उसको blending या mix control भी कहा जाता है hydraulics के अंदर हम प्रदान करते हैं transport lock मनि अगर आप इस knob को lock कर दोगे पूरा तो ये transport lock का काम करेगा और हाँ पीछे की तरफ अगर आप QRC कपलर में tipping trolley का pipe लगा रखा है तो इस lever से आप tipping trolley को उठा या गिरा भी सकते हो इसके अलावा इसमें double QRC कपलर दिया गया है मतलब दो hydraulic pressure वाले कोई भी उपकरंडी आसानी से इससे चला सकते हो hydraulic के अंदर इस tractor में आपको प्राप्त होता है special toppling mounting bracket क्योंकि इसके अंदर जैसे जमीन वैसे आप sensing की सुविदा select कर सकते हो जैसे कि आप देख सकते हो उपर वाला जो hole है उसको select करोगे तो यह soft या नरम soil के लिए हो गया बीच वाला माध्यम या medium soil के लिए हो गया और नीची वाले hole पे जो आप toppling mount करोगे तो यह हो जाता है hard soil के लिए जहां पर सक्त मिट्टी है और sensing आपको कम चाहिए तो जैसे मिट्टी वैसे यह hydraulics मिट्टी को sense करते वे काम करेगा इसका फाइदा ट्रेक्टर पे load कम लगेगा और जब जुताई करोगे तो depth एक समान पूरी खेत में आपको प्राप्त हो जाएगा साथी साथ आप देख सकते हो पूरा का पूरा flat back end है तो हुक के साथ बड़ी ट्रॉली माध्यम ट्रॉली या छोटी ट्रॉली जैसी जरूरत वैसे आसानी से जोड़ के आप चला सकते हो इसमें आपको प्राप्त होता है adjustable lift rod यह फाइदे बंद होता है जब भी आप implement बांदने के बाद implement की horizontal level सही करने के लिए और यह जो adjustable lift rod आप देख रहे हो है यह auto lock system वाला है मतलब आपने adjust करके छोड़ दिया वहीं पे यह lock हो जाता है उसी adjustment पे इस tractor में आपको प्राप्त होता है pin type heavy duty stay bar इसको adjust करने में आसानी और heavy duty भी है इस tractor में आपको मिलता है पूरे 5 साल का warranty हम बोलते ही नहीं लिखे भी आपको देते हैं पूरा 5 साल का warranty या 5000 गंटे तो दोस्तों एक मुख feature मैं आपको बताना चाहूंगा और उसका नाम है care direct 24 bar 7 इसका मतलब एक बटन दबा के company के साथ आप कभी भी जोड़ सकते हो कोई तकनी की जानकारी या छोटी समस्या या tractor की booking भी आप इससे कर सकते हो तो दोस्तों आज आपने जाना farm track का नया शान farm track start power max जो देर किस बात की नजदी की dealership पे जाये farm track start का demo लीचिए धन्यवाद